नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वृषभ राशि वालों के लिए बृहस्पति की वक्री चाल कैसा प्रभाव डालने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बृहस्पति का वक्री चाल 14 मई से वृषभ राशि वालों का हाल पूरी तरीके से बदलने वाला है। दोस्तों, वक्री बृहस्पति कई प्रकार के शुभ परिणाम देते हैं। बृहस्पति आपके भाग्य स्थान में वक्री हो रहे हैं, जिसके वजह से आपके जीवन में ऐसे परिणाम सुनने को प्राप्त होंगे जिसके बारे में आपने कल्पना भी ना की हो। वक्री अवस्था में बृहस्पति वो देते हैं जो बृहस्पति आपको शुभ अवस्था में नहीं दे सकते, यानी कि वो कार्य जो पूरी तरीके से लंबे समय से नहीं बन पा रहे थे, जैसे कि विवाह के योग बहुत कमज़ोर रहते हैं, वक्री अवस्था में उनका विवाह संपन्न हो जाता है। जिनके जीवन में संतान की कमी हमेशा रहती है, बृहस्पति देव संतान सुख देते हैं उनके जीवन में। वक्री अवस्था में संतान का सुख देकर जाते हैं बृहस्पति जी। अगर विदेश संबंधी कार्य लंबे समय से आपके नहीं बन पा रहे थे तो शुभ बृहस्पति होने के बावजूद भी आपका कार्य नहीं बन पाता, तो वो वक्री अवस्था में आपको यानी अब देकर जाएंगे, यानी बन जाएगा। बृहस्पति देव आपकी 14 मई को शाम सात बजकर अंठावन मिनट पर वक्री अवस्था में आएंगे। मकर राशि में बृहस्पति का वक्री होना आपके जीवन को धन धान से भर देगा। धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म के कामों में आगे रहेंगे। इस अवस्था में इस दौरान आपका जोश और उत्साह बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपके परिवारजनों का सपोर्ट मिलेगा। वृषभ राशि वालों, विदेश संबंधी कार्य पूरे होंगे, आपका भाग्य भरपूर साथ देने वाला है। अगर आपका लक कभी साथ नहीं दे रहा था तो वृषभ राशि वालों अब देगा। अब से लेकर 30 जून तक बृहस्पति देव की कृपा वृषभ राशि वालों पर बरसने वाली है, यानी 14 मई से लेकर 30 जून तक बृहस्पति देव वृषभ राशि वालों के ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बरसाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, इस दौरान आप उपाय के तौर पर केला ना खाएं, यानी कि अगर आप केला नहीं खाते तो बृहस्पति देव जी प्रसन्न रहेंगे। बृहस्पतिवार के दिन अपने माथे पर केसर का तिलक लगाएं या पीला चंदन लगाएं। बहते हुए पानी में नारियल एक लें और पीला कपड़ा से बांध लें और उसमें थोड़ा सा बांधा यानी आपको बादाम, किशमिश और चने की दाल डाल लेना है और बहते हुए पानी में बहा देना है। दोस्तों, बृहस्पति देव आपके ऊपर प्रसन्न रहेंगे ऐसे उपाय करने से। विवाह संबंधी शुभ समाचार आपको मिलेगा वृषभ राशि वालों। साथ ही साथ वक्री बृहस्पति व्यापार में बहुत तेजी ला सकते हैं। इस प्रकार से तेजी लाएंगे जो आपको जो मंदी की स्थिति से झेलना पड़ा था, जिस संकट का सामना करना पड़ा था, उससे बाहर निकलने का मौका मिलेगा। बृहस्पति ग्रह यानी कि वक्री चाल 14 मई शाम से बदलेंगे वृषभ राशि वालों आपकी किस्मत। दोस्तों, वृषभ राशि वालों को लाभ जरूर देकर जाएंगे। इस दौरान सोने के जो व्यापारी हैं उनको शुभ समाचार प्राप्त होगा। स्कूल और कॉलेज संबंधित परेशानियों में कई तरीके से अब आपको आपके रास्ते साफ दिखाई देंगे। वृषभ राशि वालों को लाभ होगा। धर्म कर्म से आप जुड़े रहेंगे और आपकी रुचि भी होगी। आपको धन लाभ कमाने का कई अवसर मौका मिलेगा। साथ ही साथ 14 मई को सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है। दोस्तों, 14 मई को शाम पाँच बजकर सोलह मिनट से यानी सूर्यदेव मेष राशि से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो ऐसे में बारहवें भाव का सूर्य संबंधित कामों में यानी सरकारी कामों में कई प्रकार के लाभ देंगे। सूर्य का बारहवें भाव में बैठना पिता के साथ अनबन बन सकती है या फिर पिता को किसी चीज़ से नुकसान हो सकता है। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आ सकती है, जैसे कि आँख की बीमारी या हार्ट संबंधित बीमारी परेशान कर सकती है। सेहत का अच्छी तरह से ध्यान दें और सरकारी नौकरी की अगर तलाश में है तो इस समय आपको वृषभ राशि वालों सरकारी नौकरी मिलने के योग ये यानी कि योग बन रहे हैं। दोस्तों, इस दरमियान वृषभ राशि वालों बृहस्पति की वक्री चाल आपको आपके दाम्पत्य जीवन में वृद्धि देंगे। जो मनमुटाव चल रहा था पिछले काफ़ी समय से, अब वो खत्म होगा, यानी संतान सुख दे रहे हैं। शत्रु विरोधी चाह कर भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। इस दरमियान अगर आप अपने व्यापार को बदलना चाहते हैं तो बेहद अच्छे योग बन रहे हैं। इस दरमियान आपको अपने लव पार्टनर से सहयोग प्राप्त होगा। इस दरमियान आप कोई ऐसा कार्य करेंगे जो सामाजिक दृष्टि से काफ़ी प्रशंसा लायक रहेगा। वृषभ राशि वालों, बृहस्पति की वक्री चाल आपके लिए एक बहुत बड़ा चमत्कार करने वाला है। तो दोस्तों ध्यान रखिए, उपाय के तौर पर आपको बृहस्पतिवार के दिन केला नहीं खाना है और जितना हो सके पीली वस्तु का दान करें, पीला चंदन लगाएं और केले को स्नान कराएं और बहते हुए जल में जो हमने उपाय बताया है उसे ज़रूर करें। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।